हेलो एवरीवन, मैं हूं Aastha from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप पढ़ सकते हैं mathematics, science and social studies, और वो भी एकदम फ्री एट LearnoHub.com। सो, आज के डिस्कशन का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें देखिए क्या बोला जा रहा है। Suppose you are in a dark room, can you see objects in the room, can you see objects outside the room, explain. तो आपसे पूछा जा रहा है कि आप एकदम डार्क रूम में हैं, यानी कि बिल्कुल भी लाइट नहीं है उस रूम में, क्या आप वहां पर जो ऑब्जेक्ट्स होंगे उनको देख पाएंगे, या फिर आप उस डार्क रूम से जब बाहर की तरफ देखेंगे तो वहां पर क्या आप ऑब्जेक्ट्स देख पाएंगे, आपको एक्सप्लेन करना है। तो हम लोग को ये पता है कि हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट को कहीं पर भी अगर हम हैं, किसी रूम में हैं या फिर बाहर हैं, तो हम किस वजह से देख पाते हैं, तो हम लाइट की वजह से देख पाते हैं, यानी कि light enables us to see. Light के थ्रू ही हम लोग किन्हीं ऑब्जेक्ट्स को देख पाते हैं। हम ये देख कैसे पाते हैं, तो लाइट होती है, रिफ्लेक्शन होता है, इमेज बनती है और हम उस तरीके से ऑब्जेक्ट्स को देख पाते हैं। लेकिन अगर हम डार्क रूम में हैं जहाँ पर लाइट है ही नहीं, तो वहाँ पर रिफ्लेक्शन ही पॉसिबल नहीं होगा। रिफ्लेक्शन पॉसिबल नहीं होगा, इसका ये मतलब है कि हम ऑब्जेक्ट्स को देख नहीं पाएंगे। तो इसमें आप लिख सकते हैं in a dark room there is no light for reflection to take place, hence we can't see the objects जो भी उस रूम में प्रेजेंट होंगे। ठीक है, अब बात करें अगर हम अभी डार्क रूम में हैं और बाहर के ऑब्जेक्ट्स देखना चाह रहे हैं, तो ये तो आप करके भी देख सकते हैं ना, अपने रूम में जितनी भी लाइट्स हैं उनको ऑफ कर दीजिए, बिल्कुल डार्क रूम बना दीजिए, और बाहर जहाँ पर लाइट है वहाँ के ऑब्जेक्ट्स देखेंगे तो वो आपको नजर आएंगे, क्योंकि बाहर क्या है, लाइट है, रिफ्लेक्शन हो रहा है और इस वजह से हमको ऑब्जेक्ट्स नजर आ पाएंगे। तो इसमें आप लिख सकते हैं we will be seeing the objects outside the room only if there is presence of light. बाहर लाइट होगी तो हम लोग ऑब्जेक्ट्स को देख पाएंगे। तो ये वाला क्वेश्चन आया आपको अच्छे से समझ में। चलिए अब सॉल्व करते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा क्वेश्चन नंबर टू है differentiate between regular and diffused reflection. Does diffused reflection mean the failure of the laws of reflection? तो चैप्टर आप लोग पढ़ चुके हैं, आपको मालूम है कि रेगुलर रिफ्लेक्शन और डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन होते क्या-क्या है, उन्हीं के बीच में आपको डिफरेंसेस या फिर आपको उनके बीच में क्या-क्या चीजें अलग होती हैं, डिफरेंट होती है, वो आपको बताना है। साथ ही साथ दूसरे पार्ट में आपसे पूछा गया है कि डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन का क्या ये मतलब है कि वो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन को होल्ड नहीं कर पाएगा या फिर failure of laws of reflection हो जाएगा। तो इन दोनों को ही हम लोग एक एक करके सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि रेगुलर रिफ्लेक्शन और डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन के बीच में क्या डिफरेंसेस होते हैं।
तो चैप्टर में आपने पढ़ा है कि जो रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है वो किस पर अकर होता है, वो होता है स्मूथ सरफेस पर, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से अगर कोई इंसिडेंट रे आ रही है, ये हो गया उसका रिफ्लेक्शन, यहाँ से एक और इंसिडेंट रे आई और ये हो गया उसका रिफ्लेक्शन। तो इस तरीके से ये आपको पैरेलल फॉर्म में नजर आएंगी जो रिफ्लेक्टेड रेज होंगी रेगुलर रिफ्लेक्शन के लिए। वहीं अगर हम रफ सरफेस की बात करें, जहां पर क्या हो रहा है, जहां पर होगा आपका ये दूसरे वाला रिफ्लेक्शन यानी कि डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन। तो इसमें क्या होगा, इसमें ये जो रिफ्लेक्टेड रेज होंगी वो पैरेलल नहीं होंगी, ठीक है। तो वो अलग-अलग डायरेक्शन में क्या होंगी, जाएंगी रिफ्लेक्ट होके। जैसे कि मान लिया इस तरीके से इंसिडेंट रे ये वाली आ गई तो ये इस डायरेक्शन में चली गई रिफ्लेक्ट होके, तो ये एक दूसरे की पैरेलल नहीं है। तो रेगुलर रिफ्लेक्शन में आप बोल सकते हैं कि it occurs from smooth surface और डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन में आप बोल सकते हैं it occurs from rough surface. यहाँ पर जो रेगुलर रिफ्लेक्शन है उसमें इमेज फॉर्मेशन टेक्स प्लेस, यहाँ पर इमेज फॉर्म होती है, जबकि जो डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन होता है उसमें या तो ब्लर्ड या फिर नो इमेजेस फॉर्म होता है, ठीक है। थर्ड जो इसमें डिफरेंस है वो है reflected rays are parallel if incident rays are parallel. अगर इंसिडेंट रेज पैरेलल हैं तो जो रिफ्लेक्टेड रेज होंगी वो भी क्या होंगी, पैरेलल होंगी फॉर रेगुलर रिफ्लेक्शन। लेकिन अगर डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन की हम बात करेंगे तो reflected rays scattered in different directions, तो जो यहाँ पर रिफ्लेक्टेड रेज होंगी वो अलग-अलग डायरेक्शन में क्या होंगी, स्कैटर होंगी या फिर फैलेंगी, ठीक है। अब जो इसका दूसरा पार्ट था कि क्या डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन का ये मतलब है कि ये लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन को होल्ड नहीं कर पाएगा, तो ये है गलत, ऐसा नहीं है, क्योंकि कोई भी रिफ्लेक्शन हो वो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन को तो होल्ड करेगा ही करेगा। तो इसमें आप लिखेंगे in diffused reflection the surface is rough but laws of reflection holds true due to irregularities on surface, reflected rays scatter in different directions. तो ये लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को तो फॉलो करता है, बस यहाँ पर क्योंकि रफ सरफेस है इसलिए जो ये रिफ्लेक्टेड रेज है वो अलग-अलग डायरेक्शन में क्या हो जाती हैं, स्कैटर हो जाती हैं। तो आया आप लोगों को ये वाला क्वेश्चन अच्छे से समझ में। अब चलिए सॉल्व करते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है, mention against each of the following whether regular और diffused reflection will take place when a beam of light strikes. Justify your answer in each case. तो आपको यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, उनके लिए आपको ये बताना है कि जब उन ऑब्जेक्ट्स पे लाइट स्ट्राइक करती है यानी कि पड़ती है तो वहां पर जो रिफ्लेक्शन का टाइप होगा वो कौन सा होगा, रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा या फिर डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन होगा। अब हमें पता है कि जो रेगुलर रिफ्लेक्शन है वो कैसे सरफेस के थ्रू होता है, तो वो अगर होता है स्मूथ सरफेस के थ्रू।
साथ ही साथ जो डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन है वो कैसे सरफेस से होता है, तो वो होता है रफ सरफेस के थ्रू अगर, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि अगर हम पहले वाले जो एग्जाम्पल है उसकी बात करें या पार्ट ए की बात करें, पॉलिश्ड वुडन टेबल, तो यहाँ पर कैसे सरफेस की बात की जा रही है, यहाँ पर बात की जा रही है एकदम रेगुलर स्मूथ सरफेस की। तो इसका ये मतलब है कि यहाँ पर जो आपके पास में रिफ्लेक्शन का टाइप होगा वो कौन सा होगा, वो होगा रेगुलर रिफ्लेक्शन। दूसरी बात है चॉक पाउडर की, तो जो चॉक पाउडर होता है वो कैसा टाइप का सरफेस हो जाएगा, वो हो जाएगा रफ सरफेस। और रफ सरफेस से किस टाइप का जो रिफ्लेक्शन है वो अकर होगा, तो वो होगा डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन। तो यहाँ पर आप क्या लिख लेंगे, डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन। वैसे ही नेक्स्ट है कार्डबोर्ड सरफेस, तो ये भी क्या होता है, ये भी रफ सरफेस होता है। तो यहाँ पर भी जो रिफ्लेक्शन होगा वो कौन सा हो जाएगा, डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन, ठीक है। वैसे ही marble floor with water spread over it, तो मार्बल फ्लोर है जिस पर पूरी तरीके से वाटर क्या हो रखा है, स्प्रेड हो रखा है या फैला हुआ है, तो यहाँ पर भी जो सरफेस हो जाएगा वो स्मूथ सरफेस हो जाएगा। और इसका ये मतलब है कि यहाँ पर जो रिफ्लेक्शन का टाइप होगा वो कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा रेगुलर रिफ्लेक्शन। मिरर, तो मिरर भी एक स्मूथ सरफेस है, यहाँ पर जो रिफ्लेक्शन होगा वो हो जाएगा रेगुलर रिफ्लेक्शन। और पीस ऑफ पेपर, ये क्या हो गया, एक रफ सरफेस की बात हो रही है, इसका ये मतलब है कि यहाँ पर जो रिफ्लेक्शन का टाइप हम लोग लिखेंगे वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन, ठीक है। तो इजी सा ही, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। अब चलिए सॉल्व करते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, state the laws of reflection. तो चैप्टर आप लोग अच्छे से पढ़ चुके हैं, उसमें भी आप ये अच्छे से पढ़ चुके होंगे। जो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है उनको हम दो पॉइंट्स में देखते हैं, ठीक है। तो आप इसमें क्या लिखेंगे, जो पहले वाला हम लॉ लिखेंगे रिफ्लेक्शन के लिए वो क्या होता है, the incident ray, the reflected ray and the normal to the surface at the point of incidence lie in the same plane. इसका ये मतलब है कि ये रही मान लिया कोई इंसिडेंट रे, ये रही रिफ्लेक्टेड रे और ये रहा नॉर्मल, तो ये सेम प्लेन में क्या करते हैं, लाई करते हैं, ठीक है, इस तरीके से। दूसरा सेकंड जो इसमें है law of reflection, the angle of incidence is always equal to the angle of reflection. तो ये रहा एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये रहा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ये दोनों हमेशा क्या होंगे, ये होंगे हमेशा बराबर या फिर इक्वल। ये बताता है सेकंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। तो दो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन हमने देख लिए दोनों ही, ठीक है, और ये आपको समझ में भी अच्छे से आए होंगे, आपने नोट भी किए होंगे और इस डायग्राम को भी आप लोग अपनी नोटबुक में बना लीजिए। तो चलिए अब सॉल्व करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, describe an activity to show that the incident ray, the reflected ray and the normal at the point of incidence lie in the same plane.
तो आपको एक ऐसा एग्जाम्पल देना है या फिर एक ऐसी एक्टिविटी बतानी है जिसमें आप ये बता पाएँ कि जो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन फर्स्ट वाला होता है, जिसमें हमको बताया जाता है कि जो इंसिडेंट रे है, जो रिफ्लेक्टेड रे है और जो नॉर्मल है, वो तीनों सेम प्लेन पर ही लाई करते हैं। तो ये एक्टिविटी आपकी बुक में भी दी गई है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। देखिए हम लोग क्या लेंगे, सबसे पहले एक वाइट शीट ऑफ पेपर लेंगे ऑन अ ड्राइंग बोर्ड और अ टेबल, ठीक है। तो किसी ड्राइंग बोर्ड पे या फिर किसी टेबल पर एक वाइट शीट ऑफ पेपर हम लोग लगा देंगे, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, टेक अ कोम्ब, यानी कि एक हमें कोम्ब लेनी है, and close all its openings except one in the middle. तो हमें उस कोम्ब के जितनी भी ओपनिंग्स है साइड वाले, उनको क्या कर देना है, बंद कर देना है। किसी टेप से या किसी भी चीज़ से आप लोग उसको क्या कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। बस जो मिडिल वाला उसका ओपनिंग है उसको रहने देना है वैसे ही, ठीक है। You can use a strip of black paper for this purpose. तो आप जो उसकी ओपनिंग्स को क्लोज करने के लिए आप लोग स्ट्रिप ऑफ ब्लैक पेपर का यूज कर सकते हैं, ये आपको बताया गया है। Hold the comb perpendicular to the sheet of paper. तो जो शीट ऑफ पेपर हमने ड्राइंग बोर्ड पर या फिर टेबल पर लगाई थी उसके परपेंडिकुलर इस कोम को हमने लेना है, ठीक है। Through light from a torch through the opening of the comb from one side. तो हमको क्या करना है, सबसे पहले कि एक टॉर्च लेनी है, यहाँ से जो ये मिडिल वाला इसका ओपनिंग खुला हुआ है, यहाँ से लाइट क्या करनी है, इधर साइड को भेजनी है, ठीक है। With slight adjustment of the torch and the comb, you will see a ray of light along the paper on the other side of the comb. तो जब आप इस जो यहाँ पर ओपनिंग है इससे लाइट इधर को डालेंगे तो आपको यहाँ पर भी क्या दिखेगी, लाइट रे नजर आएगी, ठीक है। फिर देखिए, keep the comb and the torch steady, place a strip of plane mirror in the path of the light ray, ठीक है। तो आपको क्या एक स्ट्रिप ऑफ प्लेन मिरर आपको जहां पर से लाइट रे पास हो रही है ना, यहाँ पर बीच में रख देनी है। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा अगर ये वाली जो हमारी रे थी वो इंसिडेंट रे आपको नज़र आ रही है तो क्या हो जाएगी, ये रिफ्लेक्शन के बाद ये बन जाएगी रिफ्लेक्टेड रे, और यहाँ पर से हमको पता है ये क्या होती है, नॉर्मल होती है। तो इस तरीके से हम देख पाएंगे कि जो इंसिडेंट रे है, जो रिफ्लेक्टेड रे है और जो नॉर्मल है वो सेम प्लेन पर क्या करते हैं, लाई करते हैं। अगर आपको ये चेक करना है कि क्या ये एक्सपेरिमेंट सही है या गलत है तो आप एक काम और कर सकते हैं, जहाँ पर आपको रिफ्लेक्टेड रे नज़र आ रही है आप उस पेपर को उधर साइड से फोल्ड कर दीजिए, ठीक है, मोड़ दीजिए। अब जब आप उसको मोड़ देंगे तो आपको इंसिडेंट रे तो नज़र आएगी, लेकिन फिर सेम एक्सपेरिमेंट करना है, लेकिन फिर रिफ्लेक्टेड रे नज़र नहीं आएगी। और इसका ये मतलब है कि जो रिफ्लेक्टेड रे है वो उसी प्लेन में आना चाहती है या फिर उसी प्लेन में लाई करेगी जिसपे इंसिडेंट रे करती है, ठीक है। तो इस एक्टिविटी को आप लोग अपनी बुक से भी पढ़ सकते हैं और इसकी जैसी एक और एक्टिविटी भी दी गई है उसको भी आप देख सकते हैं। तो अभी हम लोग सॉल्व करेंगे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ। सो इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है fill in the blanks in the following.
जो इसका पहला पार्ट है A, a person 1 metre in front of a plane mirror seems to be dash metre away from his image. तो हमको पता है जब भी कोई इंसान या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट मिरर से जितनी भी डिस्टेंस पर होता है उतनी ही डिस्टेंस पर पीछे की साइड जाके मिरर में उसकी क्या होती है, इमेज फॉर्म होती है। ठीक है, तो यहाँ पर प्लेन मिरर और पर्सन के बीच की डिस्टेंस है 1 मीटर, तो उसकी इमेज भी कितना पीछे जाके बनेगी, 1 मीटर बनेगी। और टोटल जो डिस्टेंस हो जाएगी उस पर्सन से लेकर उसकी इमेज तक वो कितनी हो जाएगी, 1 मीटर प्लस 1 मीटर, यानी कि 2 मीटर्स। तो यहाँ पर आप लोग क्या लिख देंगे, 2 metres away from his image. ठीक है, पार्ट बी में देखिए, if you touch your dash ear with right hand in front of a plane mirror, it will be seen in the mirror that your right ear is touched with. तो जब भी आप मिरर के सामने होते हैं, अगर आप अपना लेफ्ट ईयर अपने राइट हैंड से क्या करते हैं, टच करते हैं, तो मिरर में आपको क्या दिखाई देगा, मिरर में आपको ये दिखाई देगा कि आपका राइट ईयर टच हो रहा है कौन से हैंड से, लेफ्ट हैंड से। तो इसका तो सिंपल सा एग्जाम्पल है, जब भी हम अपना हाथ मिरर की तरफ रखेंगे तो अगर हमने राइट हैंड रखा है तो यहाँ पर से हमें कौन सा हैंड दिखाई देगा, हमें लेफ्ट हैंड नजर आएगा। वैसे ही ये वाला क्वेश्चन भी है। ठीक है, पार्ट सी देखिए, the size of the pupil becomes dash when you see in dim light. तो जो प्यूपिल मतलब हमारी जो आंख की पुतली होती है जिसको बोला जाता है, तो जब भी हम डिम लाइट में कुछ ऑब्जेक्ट्स देख रहे होते हैं तो जो साइज ऑफ द प्यूपिल है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो आप लोग यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, इट बिकम्स लार्जर जब भी हम डिम लाइट में देखते हैं। और अगर जब कहीं पर बहुत ज़्यादा तेज़ लाइट होती है तो वहाँ पर जो साइज ऑफ द प्यूपिल है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाता है, है ना। तो हम थोड़ा सा आँख को सिकोड़ के देखते हैं ऐसी जहाँ पर तेज़ लाइट वाली जगह होती है ऑब्जेक्ट्स को, है ना। तो पार्ट डी में देखिए, night birds have dash cones than rods in their eyes. तो जो नाइट बर्ड्स होती हैं उनके पास में लेस कोन्स होती हैं किसके कंपैरिजन में, रॉड्स इन देयर आईज। ठीक है, सो आई होप कि आपको ये वाला क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं अब हम अपना next question. So question number seventh और एट्थ के लिए आपको एक इंस्ट्रक्शन दिया गया है, आपसे बोला गया है choose the correct option in question seventh and eighth. तो इन दोनों ही क्वेश्चंस में आपको करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। पहले क्वेश्चन नंबर सेवेंथ की अगर बात करें, angle of incidence is equal to the angle of reflection. ये जो इसका पहला ऑप्शन है वो है ऑलवेज, जो ऑप्शन बी है वो है समटाइम्स, ऑप्शन सी है अंडर स्पेशल कंडीशंस और ऑप्शन डी है नेवर। तो हमने लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़े है ना, तो हम लोगों ने उसमें जो सेकंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन देखा था उसमें हमने बात की थी कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है वो हमेशा किसके इक्वल होता है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के इक्वल होता है। इसलिए अब बता दीजिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर है ऑप्शन ए, यानी कि ऑलवेज। ठीक है, तो चलिए चल के अब सॉल्व करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर एट्थ।
इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है image formed by a plane mirror is, जो प्लेन मिरर इमेज फॉर्म करता है उसके बारे में आपको कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। ऑप्शन ए में आपसे बोला गया है virtual, behind the mirror and enlarged. तो क्या ये ऑप्शन आपको सही लग रहा है? इसमें जो ये वाला इसका पार्ट है वो तो हो गया रॉन्ग, ठीक है। ऑप्शन बी है virtual, behind the mirror and of the same size as the object, इस पर अभी रुक जाते हैं, ठीक है। जो ऑप्शन सी है उसको देखते हैं, real at the surface of the mirror and enlarge. तो ये तो दोनों ही जो इसके पार्ट्स हैं वो गलत हो गए, तो ये वाला ऑप्शन भी हमारा क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ये भी रॉन्ग हो गया। लास्ट ऑप्शन देखिए, real behind the mirror and of the same size as of the object. तो यहाँ पर कौन सा वाला पार्ट गलत हो गया कि ये रियल इमेज तो नहीं बनाता है, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन भी हमारा हो गया गलत। अब ऑप्शन बी पर दोबारा से चलते हैं। तो जो इमेज फॉर्म होती है प्लेन मिरर के थ्रू वो वर्चुअल होती है, बिहाइंड द मिरर होती है and of the same size as of the object होती है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर जो हमारा है वो क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। चलिए अब सॉल्व करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। सो, इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है describe the construction of a kaleidoscope या फिर कैलाइडोस्कोप, दोनों में से आप कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसकी कंस्ट्रक्शन से पहले हमको पता होना चाहिए कि कैलिडोस्कोप होता क्या है। तो कैलिडोस्कोप एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जो एक या एक से ज़्यादा मिरर्स की हेल्प से बनाया जाता है और ये बहुत सारे रेगुलर सिमेट्रिकल पैटर्न्स शो करता है, ठीक है। अब चल के इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहली बात, to make a kaleidoscope get three rectangular mirror strips each about 15 centimetre long and 4 centimetre wide. तो इस तरीके से हमको कुछ बनाना है प्रिज्म टाइप का, ठीक है। और ये वाली जो इसकी कंस्ट्रक्शन है ये आप ऑलरेडी चैप्टर में पढ़ भी चुके होंगे। तो देखिए, जॉइन देम टुगेदर, यानी कि जो ये तीन रेक्टेंगुलर मिरर स्ट्रिप्स हम लोग लेकर आए थे इनको जॉइन करना है to form a prism as shown in figure A. तो जो ये फिगर ए हमको नजर आ रहा है इसकी तरह ही हमको इन तीनों की तीनों रेक्टेंगुलर स्ट्रिप्स को जॉइन करना है और एक प्रिज्म की तरह इनको फॉर्म करना है, ठीक है। Fix this arrangement of mirrors in a circular cardboard tube और tube of a thick chart paper. तो इस अरेंजमेंट को हमने क्या करना है, इन मिरर्स की जो अरेंजमेंट हमने बनाई थी प्रिज्म की तरह, उसको एक सर्कुलर कार्डबोर्ड ट्यूब या फिर एक tube of a thick chart paper इसके साथ में फिक्स करना है, ठीक है। जैसा कि हम लोग इस वाले में देख पा रहे हैं सर्कुलर कार्डबोर्ड ट्यूब यानी कि फिगर बी के according. Make sure that the tube is slightly longer than the mirror strips. तो ये हमको मालूम होना चाहिए पहले ही कि जो ये कार्डबोर्ड ट्यूब है यानी कि सर्कुलर कार्डबोर्ड ट्यूब है वो इन स्ट्रिप्स का जो हमने अरेंजमेंट किया है इनसे क्या होनी चाहिए, इनसे लेंथ में ज़्यादा होनी चाहिए। Close one end of the tube by a cardboard disc having a hole in the centre through which you can see. तो आपको क्या करना है, इस कार्डबोर्ड को उसके बाद से इस डिस्क के थ्रू क्या कर देना है, बंद कर देना है इसके एक एंड को। और यहाँ पर इसके जो यहाँ पर जिस डिस्क से आप बंद कर रहे हैं उसमें एक छोटा सा होल होना चाहिए। होल क्यों होना चाहिए, तभी तो आप देख पाएंगे अंदर, है ना। तो यहाँ पर इस तरीके से होना चाहिए। To make the disc durable, paste a piece of transparent plastic sheet under the cardboard disc. तो आपको उसको ड्यूरेबल बनाने के लिए क्या करना चाहिए, उसमें एक piece of transparent plastic sheet लगानी चाहिए कार्डबोर्ड डिस्क के साथ में, ठीक है। At the other end, touching the mirrors, fix a circular plane glass plate as shown in figure C. तो फिगर सी को देखिए, ठीक है, इस तरीके से आपको इसको फॉर्म करना है। Then place on this glass plate several small pieces of colored glass, broken pieces of colored bangles. तो हम टूटे हुए चूड़ी के टुकड़े या फिर कुछ ग्लास पीसेस जिनके अलग-अलग कलर्स होंगे उसके इसके अंदर क्या करेंगे, डालेंगे, ठीक है। Close this end of the tube by a ground glass plate. तो एक ग्राउंड ग्लास प्लेट के थ्रू इस एंड को भी हमने क्या कर देना है, बंद कर देना है। Allow enough space for the colour pieces to move around. और वहाँ पे इतनी स्पेस तो होनी चाहिए कि जो कलर पीसेस हैं वो वहाँ पर मूव कर सकें। और इस तरीके से हम इसको देख पाएंगे, जो अलग-अलग पैटर्न्स बनेंगे इसके थ्रू उनको देख पाएंगे। किसकी मदद से, इस होल की मदद से। और ये क्या था, ये सारी की सारी जो स्टेप्स थे या प्रोसेस थी ये बता रहे हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ अ कैलिडोस्कोप या फिर कैलाइडोस्कोप, ठीक है। तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, अपनी बुक से भी आप लोग नोट कर सकते हैं, उसमें भी ये पूरी की पूरी कंस्ट्रक्शन दी गई है। तो चलिए अब सॉल्व करते हैं अपना question number tenth. So question number tenth में हमसे बोला गया है draw a labelled sketch of the human eye. तो ह्यूमन आई का आपको एक डायग्राम ड्रॉ करना है, उसमें नाम भी लिखने हैं जो ह्यूमन आई के पार्ट्स होते हैं उनके, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोग के एग्जाम में भी अगर पूछा जाएगा तो आप साथ ही साथ यहाँ पर जो भी पार्ट्स हैं ह्यूमन आई के उनके नाम भी लिख कर आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, ये वाला जो आपको बाहर से उभरा हुआ पार्ट नजर आ रहा है ये क्या कहलाता है, ये होता है कॉर्निया, ठीक है। इसके बारे में आप बार-बार डिस्कस करते ही रहते हैं, है ना, और सुनते ही रहते हैं। साथ ही साथ जो हमको ये वाला पार्ट नजर आ रहा है ये क्या है, ये है आइरिस, ठीक है। इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं, जिसको हम आँख की पुतली भी बोल रहे हैं, जिसके बारे में हमने बात की थी कि डिम लाइट के टाइम पर ये बड़ी हो जाती है और जब ज़्यादा तेज लाइट होती है तब जो हमारी आई प्यूपिल है वो क्या हो जाती है, थोड़ी सिकुड़ जाती है, यानी कि छोटी हो जाती है। तो यही है वो आई प्यूपिल, ठीक है। इस वाले रीजन को या फिर इस जगह को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्वस ह्यूमर बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो आपके लिए लेंस आपको नज़र आ रहा है सबसे पहले तो वो भी ध्यान में रखना है, वो कौन सा लेंस है, तो वो है कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। तो आप कॉन्वेक्स लेंस यहाँ पर इस तरीके से बनाएंगे।
जिसको आप क्या बोलते हैं यहाँ पर क्रिस्टलाइन लेंस या फिर आई लेंस भी आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो इतनी बात क्लियर हो गई। फिर आपको ये वाला जो पार्ट नजर आ रहा है ये है सिलियरी मसल और ये हो गया आपका रेटिना जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। इस वाले पूरे के पूरे रीजन को हम बोलते हैं विट्रस ह्यूमर। और जो ये पतली पतली सी आपको वायर्स टाइप की नज़र आ रही हैं ये क्या है, ये है ऑप्टिक नर्व्स जो कि हमारे ब्रेन्स के साथ में कनेक्टेड रहती हैं और ब्लड फ्लो में क्या करती हैं, हेल्प करती हैं, ठीक है। तो ये तो था आपका labelled sketch of the human eye जो कि हमको ड्रॉ करना था। अब हम सॉल्व करेंगे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। सो हमारे क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में हमसे बोला जा रहा है Gurmeet wanted to perform activity 16.8 using a laser torch. Her teacher advised her not to do so. Can you explain the basis of the teacher's advice? तो जो गुरमीत है एक बच्चा है, ठीक है, जो कि लेज़र टॉर्च की हेल्प से एक एक्टिविटी परफॉर्म करना चाह रहा है, लेकिन उसकी जो टीचर है उन्होंने उसको एडवाइस किया कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, लेज़र टॉर्च की हेल्प से नहीं एक्टिविटी करनी चाहिए। तो ऐसा उन्होंने क्यों एडवाइस किया होगा ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसके आंसर में आप क्या लिख सकते हैं, teacher advised her not to do so as the intensity of laser beam is very high. तो इससे क्या होगा, अगर लेजर बीम की जो इंटेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा है तो वो हमारी आंखों पर हार्मफुल इफेक्ट डाल सकती है, हमारे रेटिना तक पहुंच जाएगी, हमारी आंखें खराब हो सकती हैं, है ना। तो आप लिखेंगे laser beam are very harmful to our eyes which can cause permanent damage to our eyes, so we should not look through the laser beam directly और इनडायरेक्टली, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया आपको। अब चलिए सॉल्व करते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है explain how you can take care of your eyes. तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि आप अपनी आंखों को किस तरीके से प्रोटेक्ट कर सकते हैं, किस तरीके से सेफ रख सकते हैं या फिर उनकी टेक केयर कर सकते हैं। तो ये तो आपको बहुत सारे पॉइंट्स तो खुद भी पता होंगे इसके, है ना। तो जो जो आपको पॉइंट्स इसमें से इंपॉर्टेंट लगेंगे वो आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए और जो जो आप खुद अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं तो वो भी आप लिख लीजिए, ठीक है। तो इसमें पहला पॉइंट आप लोग लिखेंगे we should not look at the sun और अ पावरफुल लाइट डायरेक्टली। तो आप लोगों को ऐसी कोई भी लाइट जिसकी बहुत ज़्यादा हाई इंटेंसिटी है या फिर जो सन रेज आ रही हैं उनसे जो लाइट आ रही है उनको डायरेक्टली हमको नहीं देखना चाहिए क्योंकि ये हमारी आंखों को डैमेज कर सकती हैं। Wash our eyes frequently with clean water. तो हमें कुछ कुछ टाइम में अपनी आंखों को साफ पानी से धोते रहना चाहिए ताकि उसमें कुछ अगर डर्ट पार्टिकल्स या डस्ट वगैरह चली जाए तो वो साफ हो जाए। Always read at the normal distance for vision. तो हमें कुछ भी चीज़ अगर पढ़नी है, कभी हम लिख रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, कंप्यूटर स्क्रीन देख रहे हैं, मोबाइल फ़ोन्स चला रहे हैं, तो हमें एक डिस्टेंस को मेंटेन करना चाहिए उन सारी ही जो चीज़ें हैं उनको देखने के लिए ताकि हमारी आईज ठीक रहें।
Never rub the eyes, तो हमें अपनी आंखों को बार-बार रब नहीं करना चाहिए, ठीक है। If particles of dust go into your eyes, wash your eyes with clean water. If there is no improvement, then go to a doctor. तो अगर हमारी आंखों में कभी-कभार कुछ डस्ट पार्टिकल्स या ऐसी कुछ चीज़ें चली जाती हैं ना जिसकी वजह से हमारी आंखें बहुत ज़्यादा हमको इरिटेशन होती है, है ना, तो पहले तो हमें क्लीन वाटर से साफ़ करना चाहिए। अगर काफ़ी टाइम तक उसमें एलर्जी बनी रहे या फिर नहीं साफ़ हो रही है, आंखों में दर्द हो रहा है, तो हमें किससे कंसल्ट करना चाहिए, डॉक्टर के पास में जाना चाहिए, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करते हैं अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13। What is the angle of incidence of a ray if the reflected ray is at an angle of 90 degree to the incident ray? तो आपसे इस क्वेश्चन में बोला क्या जा रहा है पहले तो वो समझ लीजिए। तो इस तरीके से ये रहा कोई एक सरफेस, यहाँ पर जो इंसिडेंट रे है वो आई इस तरीके से, ठीक है, और इस तरीके से वो रिफ्लेक्ट हो गई। तो आपसे बोला जा रहा है कि जो यहाँ पर एंगल बन रहा है इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में, वो बन रहा है टोटल 90 डिग्री का एंगल। तो अगर ये पूरा का पूरा एंगल 90 डिग्री का है तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि यहाँ पर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा वो कितना होना चाहिए। तो देखिए हम लोगों को मालूम है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के थ्रू हमने एक बात की थी कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के इक्वल होता है। यहाँ पर हमको गिवन है कि इन दोनों ही एंगल्स का जो सम है वो कितना है, वो है 90 डिग्री। इसका ये मतलब है अगर ये दोनों इक्वल हैं तो हम जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है इसकी जगह पर एंगल ऑफ इंसिडेंस भी पुट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने लिख लिया angle of incidence plus angle of incidence equals to हो गया 90 डिग्री, यानी कि 2 times angle of incidence equals to 90 degree, यानी कि angle of incidence equal to 90 upon 2 degree, यानी कि ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस हमको कैलकुलेट करना था वो कितना आ गया 45 डिग्री। इसका मतलब है ये वाला एंगल भी 45 डिग्री है और ये वाला एंगल भी 45 डिग्री है, यानी कि angle of incidence equal to angle of reflection equal to इस वाले केस के लिए क्या हो जाएगा, 45 डिग्री हो जाएगा। तो ये वाला क्वेश्चन आया आपको अच्छे से समझ में, बहुत ही इजी सा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अब हम लोग सॉल्व करेंगे अपना क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। सो हमारे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हमसे बोला जा रहा है how many images of a candle will be formed if it is placed between two parallel plane mirrors separated by 40 centimetre. तो दो पैरेलल प्लेन्स जो कि जिनके बीच की जो डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन है वो कितना है, 40 सेंटीमीटर का है, वहाँ पर एक कैंडल रखी गई है, तो वहाँ पर कितनी इमेजेस फॉर्म होंगी ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये जो सेपरेशन की डिस्टेंस हमको दी गई है वो तो चाहे कितने भी हो, 40 सेंटीमीटर हो, 60 सेंटीमीटर हो या 20 सेंटीमीटर हो, लेकिन अगर दो पैरेलल प्लेन मिरर्स के बीच में कोई ऑब्जेक्ट रखा जाता है तो कितनी इमेजेस बनती हैं, तो ये बनती है इनफाइनाइट इमेजेस। तो आप इसके आंसर में क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर इनफाइनाइट इमेजेस फॉर्म होंगी उस कैंडल की।
ठीक है, तो ये तो बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था। अब सॉल्व करेंगे हम अपना क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ। सो इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है two mirrors meet at right angles. दो मिरर्स हैं, एक मिरर ये, दूसरा मिरर ये, ये राइट एंगल पर क्या हो रहे हैं, मिल रहे हैं, यानी कि ये वाला एंगल जो है वो है 90 डिग्री का। A ray of light is incident on one at an angle of 30 degree as shown in figure 16.19। तो इस फिगर के अकॉर्डिंग आपको दिख रहा है कि जो ये वाला मिरर है इस पर जो इंसिडेंट रे पड़ रही है वो नॉर्मल के साथ में जो एंगल बना रही है, यानी कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो कितना है, 30 डिग्री का है। अब अगर ये वाला एंगल 30 डिग्री का है तो अगर जो रिफ्लेक्शन होगा, यानी कि जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बनेगा वो कितने डिग्री का होगा, तो वो भी इसी के इक्वल होगा, यानी कि 30 डिग्री का होगा। अब देखिए नॉर्मल के साथ में जो ये वाला इसका सरफेस है, ये टोटल एंगल कितने डिग्री का है, तो ये है 90 डिग्री का पूरा का पूरा एंगल। इसका ये मतलब है कि ये 90 डिग्री का है, ये 30 डिग्री का है, तो ये बचा हुआ एंगल कितने डिग्री का हो गया, 60 डिग्री का हो गया। अब इस वाले ट्राइंगल को देखिए जो कि राइट एंगल ट्राइंगल है, जिसमें ये वाला एंगल 90 डिग्री का है, ये वाला एंगल 60 डिग्री का है, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, हमको पता है जो ट्राइंगल होता है उसके तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है, तो 180 डिग्री माइनस 90 माइनस 60, या फिर इन दोनों को ऐड कर दीजिए और 180 में से माइनस कर दीजिए, तो 180 माइनस 150 डिग्री यानी कि 30 डिग्री का ये वाला एंगल हो गया। अब यहाँ से जो सेकंड मिरर से रिफ्लेक्टेड रे जाएगी तो वो कुछ इस तरीके से जाएगी, ठीक है। अगर यहाँ पर हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं एक नॉर्मल, तो हमने कुछ इस तरीके से इस नॉर्मल को ड्रॉ कर लिया, तो इसका ये मतलब है कि ये वाला जो पूरा का पूरा एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का बन जाएगा। तो इतना एंगल जो ये वाला एंगल है वो कितने डिग्री का बन जाएगा, तो ये वाला एंगल हमारा बन जाएगा 90 माइनस थर्टी यानी कि 60 डिग्री का। अब जो ये वाला एंगल अगर 60 डिग्री का है तो रिफ्लेक्शन वाला एंगल भी कितने डिग्री का होना चाहिए, 60 डिग्री का ही होना चाहिए। तो ये वाली जो रे थी रिफ्लेक्टेड रे, ये हमको ड्रॉ करनी थी इस क्वेश्चन के लिए और हमने कर दी, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करते हैं अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। सो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, Boojho stands at A just on the side of a plane mirror as shown in figure 16.20, can he see himself in the mirror. तो ये रहा बूझो, ठीक है, जो कि पॉइंट ए पर खड़ा हुआ है, ये रहा मिरर। अब पूछा जा रहा है क्या वो खुद को मिरर पे देख पाएगा, तो ये तो ऑब्वियस ही है, अगर वो मिरर से इतनी डिस्टेंस पर खड़ा हुआ है, मिरर के सामने खड़ा ही नहीं है, तो क्या वो देख पाएगा खुद को मिरर पे? नहीं देख पाएगा, तो इसकी इमेज तो फॉर्म नहीं होगी। तो यहाँ पर इसका आंसर हो गया नो, ठीक है। नेक्स्ट है also can he see the image of object situated at P Q and R. तो आपसे पूछा जा रहा है कि जो ये पॉइंट्स हैं पी क्यू एंड आर, यहाँ पर जो इनकी इमेज है क्या वो फॉर्म होगी इस मिरर पे?
तो अगर पॉइंट आर की बात करें, ये तो मिरर के सामने है ही नहीं, तो इसकी इमेज को तो जो ये बूझो है वो देख भी नहीं पाएगा और इमेज फॉर्म भी नहीं होगी, है ना, क्योंकि मिरर के तो सामने ही नहीं है वो, तो इमेज कहाँ से फॉर्म होगी, रिफ्लेक्शन होगा ही नहीं। लेकिन पॉइंट पी और क्यू की अगर बात करें तो यहाँ पर जो इंसिडेंट रे जाएगी वो रिफ्लेक्ट भी होगी, यानी कि रिफ्लेक्शन भी होगा, और इसका ये मतलब है कि यहाँ पर इमेज फॉर्म होगी, और इमेजेस अगर फॉर्म होंगी तो ये चाहे कहीं पर भी खड़ा हो बूझो वो इमेज को देख पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप उसका आंसर क्या दे सकते हैं, ये हो गया यस और ये भी हो गया यस। इसका ये मतलब है कि पॉइंट पी एंड क्यू पर तो जो ऑब्जेक्ट्स की इमेजेस हैं वो फॉर्म होंगी, लेकिन पॉइंट आर के लिए कोई भी इमेज फॉर्म नहीं होगी क्योंकि वो मिरर के सामने ही नहीं है, ठीक है। तो अब चलिए सॉल्व करते हैं आज के डिस्कशन का अपना लास्ट क्वेश्चन। सो हमारा क्वेश्चन नंबर 17 है, find out the position of the image of an object situated at A in the plane mirror, figure 16.21। तो इस क्वेश्चन में चार पार्ट्स दिए गए हैं। पहले वाला पार्ट हम सबसे पहले सॉल्व कर रहे हैं। आपको फिगर 16.21 के अकॉर्डिंग आपसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पर आपको बताना है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट पॉइंट ए पर रखा गया है तो उसकी इमेज कहाँ पर बनेगी, उसकी जो पोजिशन है वो कहाँ पर होगी। तो वो पॉइंट होगा ए डैश। और ऐसा क्यों होगा, क्योंकि हमको पता है कि जो भी अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है उसकी प्लेन मिरर से जितनी भी डिस्टेंस है सेम डिस्टेंस पर ही इमेज क्या होती है, फॉर्म होती है। तो जितनी भी डिस्टेंस यहाँ से इस ऑब्जेक्ट की होगी प्लेन मिरर के साथ में, उतनी ही डिस्टेंस होगी इसकी इमेज की भी प्लेन मिरर के साथ में। Can Paheli at B see this image? अगर कोई लड़की पहेली यहाँ पर खड़ी हुई है इस पॉइंट बी पर, क्या वो इस इमेज को देख पाएगी? तो हाँ, वो इस इमेज को देख पाएगी। यस, आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। तो देखिए इसका आंसर आप कैसे दे सकते हैं, देखिए यहाँ पर से हमने एक इंसिडेंट रे डाली है जो रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पर गई है, और इस तरीके से ये इस इमेज को जो कि इस प्लेन मिरर पर बनने वाली है, इससे पीछे बनने वाली है, वो इसको ईजिली देख पाएगी। वैसे ही अगर पॉइंट सी की हम लोग बात करें तो यहाँ पर भी जो लाइट का रिफ्लेक्शन है वो पॉसिबल हो पा रहा है, और जो ये इमेज बन रही है ए डैश पर, ये जो बूझो खड़ा हुआ है पॉइंट सी पर, ये भी देख पाएगा, ठीक है। वैसे ही जो इसका पार्ट डी है उसमें पूछा जा रहा है when Paheli moves from B to C. अब पहेली ने अपनी जगह चेंज कर ली, वो सी पॉइंट पर आ गई। Where does the image of A move? अब जो ए की बनने वाली इमेज है वो कहाँ पर बनेगी? तो पहेली और बूझो से क्या इसका कोई मतलब है इसकी इमेज का जो कि पॉइंट ए के थ्रू बन रही है? कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इमेज तो इसकी बन रही है ना, इस पॉइंट पर जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, और वो इमेज तो वहीं पर ही बनेगी जितनी भी डिस्टेंस ए के साथ में होगी प्लेन मिरर की, उसी डिस्टेंस पर इमेज बनेगी, मतलब सेम डिस्टेंस, उतनी डिस्टेंस पर या फिर उतनी दूरी पर ही इमेज फॉर्म होगी। तो पहेली और बूझो के इधर से उधर जाने में या फिर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक सरक जाने में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा इस वाली इमेज पर, ठीक है। तो आप लोग क्या लिख सकते हैं कि इसमें जो इसकी इमेज है वो कहीं भी मूव नहीं करेगी, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो ये इमेज बन रही है पॉइंट ए की, या फिर वहाँ पर अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा है उसकी, तो ये अनचेंज्ड रहेगी, यानी कि इसमें कोई भी बदलाव नहीं आएगा, कुछ भी चेंज नहीं होगा। ठीक है, सो आई होप कि आपको आज के सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, आप लोगों ने अपने नोट्स भी प्रिपेयर किए होंगे और साथ ही साथ ढेर सारी प्रैक्टिस भी की होगी। तो अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट डिस्कशन में, जिसमें हम कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे या फिर कुछ और अदर चैप्टर्स के जो NCERT Solutions हैं वो साथ में डिस्कस करेंगे। तब तक आप खूब सारी पढ़ाई करते रहिए, खूब सारी प्रैक्टिस करते रहिए, अपने नोट्स प्रिपेयर करते रहिए और हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि ये तो आप जानते ही हैं कि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।